ओके फ्रेंड, सेकंड क्वेश्चन जो कॉर्पोरेट बेल, कॉर्पोरेट बेल क्या होती है उसको समझते हैं। तो देखो, कंपनी लॉ के अकॉर्डिंग एक सेपरेट लीगल एंटिटी फॉर्म करती है, मतलब खुद की पहचान होती है उसकी, और जो शेयर होल्डर हैं उनसे ये कैसी होती है, डिफरेंट होती है। मतलब शेयर होल्डर और कंपनी दो अलग-अलग पर्सन्स हैं according to the company law, ठीक है। तो उसके हिसाब से क्या है, इन दोनों के बीच में पर्दा पड़ा हुआ है। पर्दा क्या कहता है कि जो कंपनी है अगर वो कोई एक्ट करती है, कोई एक्शन करती है, तो उसका प्रभाव शेयर होल्डर पर नहीं पड़ेगा। मान लो कंपनी ने किसी से लोन लिया, अब वो कंपनी उसे पे नहीं कर पा रही है, तो जिससे लिया है और उसके क-, और कंपनी के बीच का वो मसला है, उसमें शेयर होल्डर्स नहीं आएँगे, ठीक है, उन पर प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ये एक तरह से कवच कुंडल है शेयर होल्डर के लिए, जो कि कंपनी के एक्शन से उनको बचाता है, ठीक है। तो ये एक दीवार है जो उन बीच में खड़ी है, वो कहती है कि शेयर होल्डर और कंपनी अलग सेपरेट लीगल एंटिटी हैं, ये दोनों एक नहीं है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, इसको उठाना पड़ता है, इसको उठाया जाता है। तो लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल वही है जब हम उस पर्दे को, उस दीवार को हटाते हैं, मतलब हम ये देखते हैं कि अब ये सेपरेट लीगल एंटिटी वाला जो पॉइंट है इसको थोड़ा साइड में रख के हम क्या करते हैं, शेयर होल्डर और कंपनी को एक कर देते हैं कि दोनों एक है। तो इसको समझते हैं पहले। तो कॉर्पोरेट वेल होता है, it is the idea that a company manager और share holders are not legally responsible for the actions of the company. मतलब एक आइडिया है जिसमें, जिससे कि जो कंपनी मैनेजर या शेयर होल्डर हैं वो लीगली रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, किसके लिए, कंपनी के एक्शंस के लिए। जो कंपनी के एक्शंस है उसके लिए वो लीगली, मतलब लीगली कानूनी तौर पर, अ, रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं। Because company is also a separate legal entity, क्योंकि कंपनी को सेपरेट लीगल एंटिटी कहा गया है, ठीक है। अब देखते हैं लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल, बता दिया मैंने आपको। कभी-कभी क्या होता है कि जो बीच का पर्दा है इसको हटाना पड़ता है, हटाया क्यों जाता है वो भी हम देखेंगे अब पहले, बाद में देखेंगे। तो ये जो पर्दा है जो अलग करता है किसको, शेयर होल्डर को और कंपनी को, उसको कभी-कभी हटाना पड़ता है, उसे हम बोलते हैं लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट बेल। उस पर्दे को हटाया जाता है। जो सेपरेट लीगल एंटिटी वाला जो पॉइंट है जो लिखा है कानून में, उसको थोड़ा साइड में रख के शेयर होल्डर और कंपनी को एक किया जाता है, मतलब एक जैसा माना जाता है। उसको क्यों माना जाता है अब समझेंगे। तो under the guise of separate legal entity some directors और share holders cheat with the company. मतलब क्या होता है कि जो आड़ है, मतलब सेपरेट लीगल एंटिटी की जो आड़ है, जो पर्दा है, जो कॉर्पोरेट बिल का पर्दा है, उसके पीछे कुछ डायरेक्टर या शेयर होल्डर क्या करते हैं, कंपनी के साथ चीट करते हैं, मतलब धोखा करते हैं। डिटेक्ट सच फ्रॉडेंट्स डायरेक्टर, मतलब उन धोखेबाज डायरेक्टरों को पता करने के लिए separate legal entity is ignored. Separate legal entity का जो कंसेप्ट है उसको इग्नोर किया जाता है, ठीक है, which is called lifting of corporate veil. अब जब सेपरेट लीगल एंटिटी के कंसेप्ट को इग्नोर किया जाता है उसे हम बोलते हैं लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट बेल, उसी को बोला जाता है lifting of corporate veil. I think आपको समझ में आ गया होगा। कॉर्पोरेट बेल वो होता है जो कंपनी और शेयर होल्डर को अलग करता है, ठीक है। ये बताता है कि दोनों अलग-अलग आइडेंटिटी हैं, ये दोनों एक नहीं है। और लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है उस पर्दे की आड़ में, उस कॉर्पोरेट बेल की आड़ में जो शेयर होल्डर्स हैं वो चीट करते हैं कंपनी के साथ, तो ये पता करने के लिए धोखेबाज कौन है, दो कौन सा शेयर होल्डर धोखेबाज है, कौन सा डायरेक्टर धोखेबाज है, ये पता करने के लिए उस पर्दे को हटाना पड़ता है, उस पर्दे को हटाया जाता है, उसे हम बोलते हैं lifting of corporate veil. I think आपको समझ में आ गया होगा। हम देखेंगे the circumstances when a corporate veil can be lifted are divided into two heads. मतलब सर्कमटेंसेस क्या है, जब कॉर्पोरेट बेल को हटाया, हटाना पड़ता है तो वो दो हेड्स में बटा हुआ है। पहला है अंडर स्टैचुरी, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, जो कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब उसमें लिखा हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को हम कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं कंपनी का, उसमें जो लिखे हुए पॉइंट्स उसके अगर अगेंस्ट कोई काम होता है तो हम क्या करते हैं, कॉर्पोरेट बिल को लिफ्ट करते हैं। तो इसमें देखते हैं कौन कौन से हैं। तो पहला है miss statement in prospectus. Prospectus एक बुक होती है जिसमें हम अपने शेयर या डिबेंचर्स को पब्लिक तक पब्लिक तक इंट्रोड्यूस कराते हैं, इनवाइट करते हैं उनको अपने शेयर डिबेंचर्स डिबेंचर्स को खरीदने के लिए। तो उसमें अगर मिस स्टेटमेंट दिया गया है, अगर आपके शेयर्स की वैल्यू कम है, आपने ज़्यादा दिखा दी है, ज़्यादा आपने कम दिखाई है, तो आप तो ये लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल किया जाएगा। दूसरा है failure to return application money, मतलब आपने क्या किया कि किसी भी शेयर होल्डर से एप्लीकेशन मनी मंगा ली लेकिन आपने उसे शेयर्स नहीं दिए और आप उसे वापस नहीं कर रहे हो एप्लीकेशन मनी, तब इसको लिफ्ट किया जाएगा। तीसरा है नॉन डिस्क्लोजर या मिस डिस्क्रिप्शन ऑफ नेम, मतलब कंपनी का नेम अगर आप डिस्क्लोजर नहीं कर रहे हो, किसी भी डॉक्यूमेंट में आप कंपनी का नाम नहीं लिखवा रहे हो, या फिर आपने क्या किया कंपनी का नाम चेंज कर दिया, उसको अलग नाम से लिख दिया, तो इसे लिफ्ट किया जाएगा। चौथा है for investigation of ownership of company, मतलब कंपनी के जो ऑनरशिप है उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए, कंपनी का ऑनर कौन है, कितना उस पर रेवेन्यू हो रहा है, कौन उसे चला रहा है, उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए इसको लिफ्ट किया जाता है। पांचवा है fraudulent conduct of the business, अगर बिजनेस में कोई भी धोखेबाजी हो रही है, धोखाधड़ी हो रही है, तो इस कॉर्पोरेट बिल को लिफ्ट किया जाता है। तो ये हो गए अंडर स्टैचुरी, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के अंडर हम कब कब कॉर्पोरेट बिल को लिफ्ट करते हैं। दूसरा है अंडर जुडिशियल इंटर इंटरप्रिटेशंस, मतलब जो जुडिशियल है, जो कोर्ट के जो रूल्स हैं उसके अंडर में हम इसे कब लिफ्ट करते हैं। तो पहला इसका है प्रोटेक्शन ऑफ रेवेन्यू, मतलब रेवेन्यू कंपनी का क्या कर रहे हैं शेयर होल्डर्स उसका गलत फ़ायदा उठा रहे हैं, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, रेवेन्यू जो उसका जो कमाई है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए इसको लिफ्ट किया जाता है, उसको पता करने के लिए। दूसरा है prevention of fraud of improper conduct, अगर कंपनी में कोई फ्रॉड हो रहा है या फिर कोई ऐसा इम्प्रॉपर मतलब सही ढंग से कोई कंडक्ट नहीं हो रहा है, अच्छे से काम नहीं हो रहा है, तो हम लिफ्ट करते हैं कॉर्पोरेट बिल को। तीसरा determination of the enemy character of the company, जो एनेमी करेक्टर है कंपनी का, जो दुश्मन दुश्मन है उसको पता करने के लिए, उसको डिटरमाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, कॉर्पोरेट बिल को लिफ्ट करते हैं। चौथा है to punish for contempt of court, ठीक है, कंटेम्प्ट मीन्स होता है निंदा करना, जब हम कोर्ट की कोई निंदा करता है या फिर आपने कोई कोर्ट ने कोई ऑर्डर दिया आप उसकी निंदा कर रहे हो, ठीक है, या फिर उसके अगेंस्ट बोल रहे हो, तब इसे इस बेल को लिफ्ट किया जाता है। तो ये पॉइंट्स थे आपके lifting of corporate veil. Corporate veil important है, इसको अच्छे से पढ़ लेना। Thank you.